गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स इस वीडियो में हम लोग वाक्य के भेद के बारे में जानेंगे, जो दो आधारों पर बांटा जाता है। तो जानते हैं हम लोग वाक्य के भेद। वाक्य को दो आधारों पर बांटा जाता है, रचना के आधार पर और दूसरा अर्थ के आधार पर। वाक्य को दो आधारों पर बांटा जाता है, रचना के आधार पर पहला और दूसरा अर्थ के आधार पर। रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्रित वाक्य। यहाँ जो है, हम लोग एक एक करके तीनों वाक्य के परिभाषा और उदाहरण को समझेंगे कि सरल वाक्य होता क्या है, संयुक्त वाक्य कैसे बनते हैं या मिश्रित वाक्य की पहचान हम कैसे करेंगे, इन सब के बारे में हम लोग एक एक करके जानेंगे। तो सरल वाक्य पहला क्या है? तो जिस वाक्य में उद्देश्य एक या दो हो, परंतु विधेय हमेशा एक हो, उसे ही सरल वाक्य कहते हैं। हम लोग उद्देश्य और विधेय के बारे में पहले पढ़ चुके हैं। उद्देश्य यानी जिसके बारे में कुछ कहा जाए और विधेय जो कुछ उद्देश्य के बारे में कहा जाए। तो यहाँ जिसके बारे में कहा जाए वह दो या दो से अधिक तो हो सकता है, परंतु विधेय यानी जो कुछ कहा जाए उद्देश्य के बारे में वह एक से अधिक नहीं हो सकता। यानी कर्ता एक या दो हो सकते हैं, लेकिन क्रिया जो है वह एक ही होगी, तब वह सरल वाक्य होगा। जैसे माँ ने खाना बनाया, इस वाक्य में एक ही उद्देश्य है और एक ही विधेय है। माँ उद्देश्य और खाना बनाना विधेय, अतः यह सरल वाक्य है। दूसरे उदाहरण में हम लोग समझेंगे, अजय और आनंद बाजार गए। यहाँ अजय और आनंद ये दो के बारे में दिया हुआ है, तो यहाँ हम लोग उदाहरण में इसके परिभाषा में पढ़े कि जिस वाक्य में उदे उद्देश्य जो है एक या एक से अधिक भी हो सकता है, दो हो सकता है, तो यहाँ दो है उद्देश्य, लेकिन विधेय जो है बाजार गए, विधेय यह एक ही होना चाहिए, तो यह भी क्या हुआ, सरल वाक्य का उदाहरण हुआ, क्योंकि इसमें भले ही उद्देश्य जो है दो है, लेकिन विधेय एक ही है।
तो हम लोगों ने सरल वाक्य के बारे में जान लिया कि जिसमें एक या दो उद्देश्य हो परंतु विधेय हमेशा एक ही हो, उसे ही सरल वाक्य कहते हैं। अब संयुक्त वाक्य, संयुक्त वाक्य को आप कैसे पहचानोगे? तो जिस वाक्य में दो या दो से अधिक सरल वाक्यों को समुच्चय बोधक, समुच्चय बोधक अव्यय समझ रहे हो, और तथा एवं अथवा लेकिन किंतु परंतु, सबको ये बांटा गया है अलग अलग समुच्चय बोधक में। तो उन्हीं समुच्चय बोधक अव्यय के द्वारा जोड़ा जाए। जिस वाक्य में दो या दो से अधिक सरल वाक्य को समुच्चय बोधक द्वारा जोड़ा जाए उसे संयुक्त वाक्य कहते हैं। जैसे रॉकी बाजार गया और खिलौने लाया, तो यहाँ और क्या है? समुच्चय बोधक अव्यय है, यानी योजक चिन्ह यहाँ लगा करके और दो सरल वाक्य को, रॉकी बाजार गया सरल वाक्य है, खिलौने लाया सरल वाक्य है, ये दो सरल वाक्य को और समुच्चय के द्वारा जोड़ करके संयुक्त वाक्य बनाया गया है। यहाँ जो है मामा जी मेरे यहाँ आए, यह एक सरल वाक्य है। पर रात में लौट गए, यानी पर समुच्चय बोधक अव्यय के द्वारा जोड़ा गया। मामा जी मेरे यहाँ आए, यह एक सरल वाक्य है। रात में लौट गए, यह एक सरल वाक्य है। लेकिन इन दोनों वाक्यों को यहाँ पर समुच्चय बोधक अव्यय के साथ जोड़ दिया जाता है दोनों वाक्यों को, तो यह हो जाता है संयुक्त वाक्य। तो यहाँ हम लोगों ने उदाहरण में देख लिया कि सरल वाक्य आपस में समुच्चय बोधक अव्यय के द्वारा जुड़े हुए हैं और इसलिए यह संयुक्त वाक्य है। अब अगला हम लोग को जानना है मिश्रित वाक्य के बारे में। तो जिस वाक्य में एक प्रधान उपवाक्य हो तथा एक आश्रित उपवाक्य हो, प्रधान उपवाक्य पर ही आश्रित उपवाक्य निर्भर रहता है।
तो कोई भी ऐसा वाक्य जिसमें एक प्रधान उपवाक्य हो और एक मिश्रित उपवाक्य हो तथा जिन्हें योजक चिन्हों द्वारा जोड़ा जाए, उसे मिश्रित वाक्य कहते हैं। यहाँ भी योजक चिन्ह के द्वारा ही जोड़ा गया है, लेकिन और इसे भी जोड़ा गया है, लेकिन दोनों में अंतर यह होता है कि इसमें उपवाक्य और प्रधान आश्रित वाक्य और प्रधान वाक्य होता है और तब उसको योजक चिन्ह के द्वारा जोड़ा जाता है और योजक चिन्ह के द्वारा जोड़ने, जोड़े जाने पर तब वह मिश्रित वाक्य बनता है। जैसे हम लोग इसको भी उदाहरण के द्वारा समझेंगे कि जब लड़कियाँ बाजार गई तब सब्जी खरीदी। यहाँ जब और तब योजक चिन्ह से इसको जोड़ा गया है, यानी लड़कियाँ का बाजार जाना क्या है, प्रधान उपवाक्य है, और सब्जी खरीदा जाना आश्रित उपवाक्य है, क्योंकि अगर लड़कियाँ बाजार नहीं जाती तो सब्जी नहीं खरीदी जाती, तो लड़कियों के, के बाजार जाने पे सब्जी खरीदने का काम आश्रित है। तो यहाँ जो है लड़कियों के द्वारा बाजार जाना और तब सब्जियाँ खरीदा जाना, यह उप वाक्यों में प्रधान वाक्य और आश्रित वाक्य को दर्शा रहा है, अतः यह मिश्रित वाक्य है। हम लोग संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य या सरल वाक्य को और भी बहुत से उदाहरणों से समझ सकते हैं। जैसे मान लो कि सरल वाक्य है, दादा दादाजी उठकर टहलने जाते हैं, तो इसको संयुक्त वाक्य में बदलने के लिए हम लिखेंगे कि दादाजी उठते हैं और टहलने चले जाते हैं या टहलने जाते हैं। ठीक उसी तरह सरल वाक्य है, कुत्ता भौंकता हुआ मेरे पास आया, साधारण सा वाक्य है, लेकिन इसको संयुक्त वाक्य में बदलने के लिए कुत्ता भौंका और मेरे पास आया, और के द्वारा इसको जोड़ा गया है। ठीक उसी तरह हम लोग सरल वाक्य को अगर मिश्रित वाक्य में बदलते हैं तो किस तरह बदलते हैं, इसे आप ध्यान से सुनिए और समझिए कि नीता सब्जियां खरीदने बाजार गई। नीता सब्जियां खरीदने बाजार गई, यह सरल वाक्य है, जबकि इसको मिश्रित वाक्य में बदलने के लिए हम लोग लिख सकते हैं कि नीता बाजार गई क्योंकि उसे सब्जियां खरीदनी है। ठीक उसी तरह एक और उदाहरण, मैंने एक बूढ़े आदमी को भीख मांगते देखा, तो इसको मिश्रित वाक्य में बदलने के लिए हम इस प्रकार से योजक चिन्ह का प्रयोग करते हुए मिश्रित वाक्य बना सकते हैं। मैंने एक बूढ़े व्यक्ति को देखा जो भीख मांग रहा था। या इसको इस प्रकार भी बना सकते हो कि मैंने जिस बूढ़े व्यक्ति को देखा वह भीख मांग रहा था। तो इस प्रकार से सरल वाक्य से मिश्रित वाक्य में बनाने के लिए आप समझ लिए। आप संयुक्त वाक्य से मिश्रित वाक्य में बदलने के लिए समझिए। जैसे एक उदाहरण लीजिए कि कल सोमवार है, अतः बाजार बंद होगा, यह संयुक्त वाक्य है। कल सोमवार है, अतः बाजार बंद होगा, तो इसे हम लोग लिख सकते हैं कि जब सोमवार होता है तब बाजार बंद रहता है। जब सोमवार होता है तब बाजार बंद रहता है। या छुट्टियाँ हुई और हम नानी के घर चले गए, तो इसका मिश्रित वाक्य होगा, जैसे ही छुट्टियाँ हुई हम नानी के घर चले गए। तो इस प्रकार से आप लोगों ने इस वीडियो में वाक्य के भेद जो रचना के आधार पर है, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्रित वाक्य, उसके बारे में उदाहरण सहित जाने। अगले वीडियो में हम लोग अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद जानेंगे। इतना।
पढ़ने जो पढ़े आप, इसमें से आप कम से कम वाक्य किसे कहते हैं, वाक्य के कौन कौन से अंग है, वाक्य के कितने भेद है, कितने आधारों पर बांटा जाता है, वह आधार कौन कौन से है, रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद है, इन सबसे संबंधित आप प्रश्न को बनाओगे और सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्रित वाक्य में कम से कम पाँच पाँच वाक्य आप सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य और मिश्रित वाक्य में बदलोगे। यह आपका होमवर्क रहा। जो भी लिखोगे शुद्ध स्पष्ट समझ कर लिखोगे। धन्यवाद।